जय माता दी मित्रों, स्वागत करती हूँ मैं अपने चैनल मेरी प्यारी माँ कालका में। आज का जो मेरा विषय है वो है सवारी से संबंधित। देवता की सवारी को काफ़ी जिज्ञासा मन में रहती है जानने की, उसके अनुभवों को जानने की। सबसे पहले तो हमें ये ही जान लेना चाहिए कि सवारी होती क्या है। देवता की सवारी का मतलब देवता के द्वारा अपनी किरण या अपना पुंज किसी भगत के शरीर में भेजना। देवता स्वयं नहीं आते क्योंकि उनकी ऊर्जा को मनुष्य सहन ही नहीं कर सकते। वो एक किरण, एक ऊर्जा पुंज भेजते हैं जो कि सवारी के रूप में आता है, बातें करता है, चौकी वगैरह पर पूछा देते हैं, सब कार्य करता है। और ये भगत के हाथ में होता है कि अपने उस ऊर्जा को, उस किरण को अपने जप तप से कैसे उसका, उसको बढ़ाया जा सकता है। देखिए, मेरे खुद के भी अनुभव हैं और मैंने बहुत से व्यक्तियों से उनके अनुभव को जाना है कि एक सवारी के समय पर क्या-क्या अनुभव होते हैं। सबसे पहले जो सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है किसी भगत के शरीर में, तो वो ज़्यादातर आँखों से प्रवेश करती है, जिसमें आँखों में खुजली, जलन जैसा लगता है। और जिस समय सवारी आती है, हमारा रक्त का प्रवाह भी तेज़ी से होने लगता है, चाहे कितनी भी गर्मी क्यों ना हो, पर ऐसा सर्दी जैसा लगता है जैसे हमें हमारे रोंगटे खड़े हो गए हों। दिल की धड़कनें बढ़ने लगती हैं, सिर को घुमाने का मन करता है, लगता है जैसे कोई कुछ बोलना चाहता है, उल्टी जैसा लगता है। और सवारी के समय पर ज़्यादातर व्यक्ति को कुछ याद नहीं रहता और कुछ को याद रहता है। कुछ का कहना है कि उन्हें सब याद रहता है कि उन्होंने क्या-क्या किया। और एक मेन जो बात है सवारी की, यदि किसी व्यक्ति पर सवारी आती है किसी देवता की, तो उन्हें अपना गुरु धारण ज़रूर कराना चाहिए। उन्हें गुरु धारण करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि वो सवारी को भविष्य में आगे तक लेकर नहीं चल सकते अकेले। गुरु का होना बहुत ही ज़रूरी है। सवारी, देखिए, सवारी जो मिलती है वो दो तरीके से मिलती है किसी व्यक्ति को, एक तो गुरु के द्वारा और एक स्वयं देवता प्रसन्न होकर अपने भगत को अपनी सवारी प्रदान करते हैं, उनकी सेवा से, उनकी भक्ति से। और जब हम गुरु धारण करते हैं तो गुरु के द्वारा सवारी को जो है वचन करवाए जाते गुरु के द्वारा वचन करवाए जाते हैं देवता की सवारी को कि आप इस बच्चे का भला करेंगे, चाहे आपको कोई कितनी भी बलि क्यों ना दे, पर आप किसी के कहने में नहीं आएंगे, आप इस बच्चे का सदा ही भला करेंगे। और एक चीज़ आपने और देखी होगी, कई बार देखा होगा कुछ व्यक्ति पर जो सवारी आती है वो काफ़ी प्रचंड तरीके से आती है, वह खेलती है, बहुत ज़्यादा ही प्रचंड होती है और किसी को आप देखकर बता भी नहीं सकते कि सवारी आ चुकी है। बहुत ही सौम्य रूप, एक सिर्फ एक झटका सा लगता है उन्हें और देवता की सवारी आ जाती है, पूछा देती है कि कीर्तन में, जागरण में कहीं भी आ सकती है। कुछ व्यक्तियों को सवारी आने में पाँच से दस मिनट का समय लगता है, कुछ को याद करते ही आ जाती है। ये सब निर्भर करता है अपनी भक्ति पर कि देवता कितने प्रसन्न हैं आप पर। भजन को सुनते ही सर घूमने लगता है, आ, सवारी हाजिर हो जाती है। तो ये सब अनुभव होते हैं सवारी के, जिसमें अगर आप अपनी पूजा को बढ़ाएंगे, उस पुंज को, उतना ही वह मजबूत होगा। उस देवता की जो किरण है, वो पुंज है, उतनी ही मजबूत होगी। वो सब आपके हाथ में है। मित्रों, अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। आगे मैं और वीडियो में आपसे अलग अलग विषय पर बात करूँगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। जय माता दी।